जैश्री महांकाल जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आप ये अपने चैनल में एक बर्तेर से बहुत सो आगत है आपका अभार है और इदी अभी तरक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से आप नहीं जुड़े हैं आप से छोटा से निवे दने कि आप को सब्सक्राइब कर लें चैनल से जूड़ जाए तक आपको हमें साथ सही और जटी जान करी मिलते रहे हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि भगवान है ना हम अपने मन मस्तिश दिमाग में सभी चीजों को अच्छे से उतार लेते हैं लेकिन हमारे मन में इश्वर कार होना अंदर एक त्याग की भावना उत्पन हो जाती है खुद से जादा उस इश्वर पर यकीन होता है उस इस पर यकीन होता है बन में एक सकारात्मक लहर होती है इरदगरद पोजिट्व महावल होता है और चीजे जो हमारे मन मताबित नहीं कहना चाहिए वही चीजे घटित होती है जिस चीज की हम हमें आउशकता होती है जो हम नहीं प्रकट कर सकते हैं लेकिन उसके बाद वी वह चीजे हो जाती है कहीं बार हम थोड़ा सा सोचेंगे समझेंगे तो हमें यह से लग सकता है कि यह गलत है यह सही हम उसका जस्टिस करने लग जाते हैं लेकिन बाद में हमें पतलत कि वो चीजे सही थी और वो होना जरूरी था तो भगवान है ना ये बात आप अपने मन में इस तरह से बिठा है जो भी इस्टू को आप मानते हैं जिसे आप को हिन्मान जी को मानता है को शिव जी को मानता है गंपती जी को मानता है मालक्ष्मी को मानता ह जिन भी देवी देवतों में आपका यकीन है उनका नाम कमेंट्स में जुरूर लिखें कि हम इन्हें मानते और इनका नाम अपलिके उन पर पूर्ण श्रद्धा आस्ता विश्वास रखना है चाहे हालात कैसे भी हो पक्ष में हो या भी पक्ष में हो खराब हालात होते हैं तो थोड़ा आदमी डगमख हो जाता इश्वर सुझके नाराजगी होती हो ना भी चाहिए कताना बाना होता है तो आप उस पर पूर्ण यकिन रखें क्योंकि उस पर आस्तास रद्धा ये तमाम चीज़े रखने से हमारे अंदर जो घमंड है इगो है हमारे अंदर जो आलस है और जितनी भी चीज़े है वह वहाँ पर ध्यान केंद्रित होने से ये जितनी भी चीज़े है ये हावी नहीं होती हमारे मस्तेश्वे पर जितनी भी चीज़े है यह सांत रहती है और इनका शांत रहना हमारे लिए प्रेक्टिकली की रूप में बहुत ज़्यदा जरुफी है तो फिर कुछ नहीं कर पाएगा इश्वर के कही भाव है इश्वर महनत का नाम है इश्वर शद्धा का नाम है विश्वास का नाम है और ना जाने वो सभी positive चीज़े जो हमें इस जीवन को जीने के लिए जीवन तिकर रखती है वो इश्वर है बहुत बड़ा दाइरा है शब्दों में उसे प्रकट करना संभव नहीं है तो इन सभी चीज़ों पर आप ध्यान देंगे और इश्वर पर पूर्ण यकिन रखना इश्रिद्धा रखना है खुट को यह समझाना है तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट्स करते रहें और वीडियो में अपनी राए लिखते रहें जाही श्रीमानंग भार